आज हम लोगों ने यहां पर शीला दिक्षित के घर पर प्रदर्शन किया अब शीला दिक्षित के घर पर मुझे लगता है कि प्रदर्शन करते हुए हम जो कह रहे हैं कि इस्तिफा दो मुझे लगता है क्यों हम कह रहे हैं इस बात इसको भी पुड़ा बेतर समझने की जरुवत है और लोग बताने की जरुवत है जाहिर से बात है कि शीला तिक्षित ने ये जो बात कहीं कि भी ये डीटीसी बस में नहीं घटी प्राइवेट बस में घटा इसके लिए मेरी जिम्मेदारी क्या है तो ये तो हम सिखाने आई हैं कि भाई अगर कोई प्राइवेट बस जिसमें आयन रॉड रखे हुए हैं लगाता और जिसमें इस तरह के हैवान खुल्याम घूम रहे हैं सडक पर और उस बस की कोई रूल रेगुलेशन नहीं है आराम से सडक पर चलते पैसेंजर उठा सकती है कुछ भी कर सकती है तो इसके लिए तो भई आप ही जिम्मेदार और कोई जिम्मेदार नहीं है आप ही जिम्मेदार अगर वो लड़की अभी अपने जान के लिए लड़ रही और आयत मने रोज कर रहे हैं शीला दिक्षित ने कहा था जिस समय वो जर्णिलिस्क सौम्या के हत्या हुई थी कि अरे बापने वो तीन बने राक में निकली थी तो वो ज्यादा एडवेंचरस तो हम यहां कहने आए हैं कि महिलाओं को एडवेंचरस होने का हर अधिकार हर हक है हम एडवेंचरस होंगे हम रेकलस होंगे हम रैश होंगे हम अपनी सुरक्षा के लिए कुछ नहीं करेंगे हम कैसे कपड़े पहनेंगे यह आप हमें मत बताओ हमें कितने बज़े रात में चलना चाहिए दिन में कैसे चलना चाहिए क इसमें में एक और बात आपको याते हैं, पुलिस कमिशनर जो मीरेच कुमार नयानया बने थे पुलिस कमिशनर तो उन्होंने एक प्रेस कॉंफरेंस की, जिसमें उन्होंने कहा कि देखिए, पुलिस कैसे कुछ कर सकती है रेप की घटनाओं को ले करके, एक तो उन्होंने कहा जिसने रेप किया तो उससे पकड़ना तो उतना ही आसान होना चाहिए तो हमारा सवाल पुलिस से ये नहीं है कि उसने कैसे रोका नहीं और तो ये जानना चाहते है कि जो conviction rate है रेप की वो 1971 में 46% थी और आप जाकर के वो 26% हो गई है इसके लिए कौन जिम्मेदार इसमें सीधी बात है कि पुलिस के investigation में भयानक gap है भयानक कमी है वो investigate नहीं कर रही है कोई procedure नहीं है कि रेप की घटना में कैसे आपको proceed करना है एक ही procedure है जो मुझे लगता यहां खड़ी जितनी लड़किया है मैलाए है हम सब जानते हैं कि एक ही procedure है डेली पुलिस का आप थाने में अगर जाईए और कहिए कि मेरे साथ यह नुद्पिडन हुआ है वो सबसे पहले आप से कहेंगे कि आप फाइल मत करिए अजीब अजीब से लोग आ जाएंगे थाने में कहां से आ जाएंगे पता नी आपको समझाने के लिए कि बेटा रेप में यह कंप्लेंट मत फाइल कर दो और जब तक आप सीधा मत बरितने डी सीपी से बात नहीं करते यह नहीं कहते कि हम चाथ तशुन इस महिला संटन से है तब तक कुछ नहीं होता ये मुझे लगता है आम घठना है जो सारी लड़कियां दिल्ली में शायद ही कोई महिला हो कोई लड़की हो जिसे लगा हो कि हम अगर दिल्ली पुलिस के पास जाते हैं तो दिल्ली पुलिस इस प्रोसीजर को फॉलो नहीं कर ये पता ने किस रूल बुक में लिखा हुआ है एक और भी बात है नीरज कुमार ने उसी प्रेस कॉंफरेंस में कहा था कि लड़कियों को अकेले रात में नहीं चलना चाहे किसी को साथ ले करके चले और दो बज़े रात में अगर आप अकेले चलेंगी तो आप हमको कैसे एक्सपेक्ट करते हैं कि हम आपको बचाने आए ये बात उन्होंने कही थी अब ये जो घटना घटी है ये तो सीधी बात है बहुत अब्यस बात है कि भई इसमें तो रात के दो बज़े थे उसके साथ कोई था वगएरा लेकिन मैं वो नहीं आर्ग्यू करना चाहते हैं मैं मानती हूँ कि लड़कियां अगर अकेले भी न रात में निकले ये पूछा जा कि जेस्टिफिकेशन देने की जरूत नहीं है कि उनको की से निकलना पड़ता है वो रिटार्म कर रहे हैं घट पी-जूकरीजिकर में गुना की नौकरी है इसके है कि हम रात पी जाकर करेख के लिए ही निकलती हैं विचारी क्या कर सकते हैं वो πिम फार से बाहर निकलते हैं कि घर के बीतर हो गरे के बाहर हो रात के समय हो दिन के समय हो किसी भी वज़से हो कुछ भी कपड़े पहनी हुई हो लड़कियों की आजादी ये बड़ी चीज है और उनको बेक होफ आजादी उसको हमें बचाने की जरुवत हूँ उसके सुरक्षा के हम मांग करें ये मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि महिलाओं के सुरक्षा वाला ज को हम सुनते हैं सुरक्षा का मतलब हम सारे महिलाएं जानती हैं सुरक्षा मतलब you behave yourself you to go back into the house you don't rest in a particular way वना आप अपनी आजादी सेमत रहिए इसका मतलब है कि आप सुरक्षित रहिए सुरक्षा के लिए धेर सारे जो पित्त सता प्मिंएम कानून है उसको सुरक्षा बना करके परोसा जाता है महिलाओं के सामने और यह हम इस परोसे हुए थाली को एकड़न पटक दे रहे हैं हम कहरें हिके हमें नहीं चाइillar हम क्या कहने आए हम यहां यह कहने आए है कि दिल्ली पुलिस अगर ad campaign चला रही है महिलाओं पर हिंसा के खिलाव क्या ad campaign है आपने देखा होगा वहाँ ITO पर लगा हुआ है बड़ा सा होडिंग और कई जगह देखा होगा उस ad campaign महिलाओं के हिंसा के खिलाव ad campaign है जिसमें एक भी महिला नहीं है कोई महिला नहीं है उसमें एक male film actor है फरहान अक्तर जो कह रहे है be a man come and join me in protecting women मर्ग बनो और आकर के महिलाओं की सुरक्षा कर तो मैं पोछना चाहती हूँ कि जो भाई अपनी बहन का सिर काट देता है करतव नहीं निभारा है मर्दानगी यह क्या कोई महिलाओं पर होने वाली हिंसा का यह समाधान है या समस्या है समस्या की जड़ है इसको सोचने की जरुवत है और मुझे लगता है कि पूरे देश में यहीं देखते हैं हम लोग कि अगर महिला आंदोलन छोड़ दीजिए वाम आदोलन छोड़ दीजिए तो बाकी सारी जगह पूरा जो सरकारी तंत्र है पुलिस व्यवस्था है राजनीतिक पार्टियां है जुडिश्यरी है यह सारे जो है महिलाओं की सुरक्षा की जब बात करते हैं तो एक खास तरह की पित्रसतात्मक सुरक्षा की बात कर रह है वो महिलाओं की आजादी उसके बेखोस अनक्वालिफाइड फ्रीडम उसके प्रोटेक्षन की बात नहीं कर उसके डिफेंस की बात नहीं कर और मुझे लगता है कि हमारा काम यह है यह जो सरक पर आंदोलन चल रहे है आज दिल्ली में कई दिनों से चल रहे है मैं उम्मी क्योंकि हमारा गुस्सा जरूर जायज है लेकिन मुझे बड़ा खौफ लगता है कुछ सोल्यूशन से क्योंकि मैं मानती हूं कि अगर कन्विक्षन रेट कम है तो उसका सोल्यूशन डेथ पनिल्टी कैसे हो जाएगा कन्विक्षन रेट कम है क्योंकि आपके पूरे प्रसी जो गटना मुनिर्का के बस में उस बस में गटना घटी है उसमें वो रेट की परिभाषा में आएगी नहीं उसका एक हिस्सा जो कि सच्मुच में जानलेवा था उसके लिए उसके लिए उसके लिए अपना खतरनाक था एक और बात मैं यहां बहुत जोर दे करके कहना चाहती हूँ, सुश्वा स्वराज ने कल मैं सुन रहे थी कि पार्लिमेंट में जो स्वीच दिया, उसमें एक बात कही जो मुझे बहुत ही घृणित बात लगी, highly condemnable बात लगी, उसमें उन्होंने कहा कि अगर ये लड़की इसलिए है, उसमें संघर्ष किया है और इसलिए उसको सबक सिखाने के लिए इन बलातकारियों ने कहा कि तुम्हें सबक सिखाएंगे, इसलिए बलातकार किया, क्योंकि उसमें संघर्ष किया ये अनुद्पिडन के खिलाफ, हम सारे लोग जानते हैं यहां जितनी शायद ह कोई महिला हो, कोई लड़की हो, जिसने दिल्ली के सडकों में, दिल्ली की बसों में पढल outlet में लड़ाई न किया हो अकेले न लड़ा हो का अकेले संगर्ष न किया हो और खुद को अकेला न पाया हो इस तरह के परिस्थिती में ऐसा जब करते हैं तो आगे आने वाले दिनों में सब हमको कहेंगे, यही बात कहेंगे कि देखा हमने आपसे कहा, ऐसा करेंगे तो आपके साथ जो है आप ये खत्रा मोल रहें, लेकिन मुझे लगता है कि वो लड़की मैंने तो पढ़ा, अख़बारों में पता नहीं सही है कि नहीं, कि उसको होश आया तो वो यही पूछ रही थी कि वो पकड़े गए कि नहीं पकड़े गए, उसके लड़ने की इच्छा भी बरकरार है, वो खतम नहीं हुई है, और उस लड़ने की इच्छा को हम सलाम करते हैं, हम कहते हैं कि जो रेप को सर्वाइव करते हैं, रेप सर्वाइवर्स वो जिन्दा लाश नहीं है तो पूरी जीती जागती महिला है लड़ती और संधर्श करती महिला है और वैसे तमाम महिलाओं को हम सलाम करते हैं पूरे एक और आखरी बात में कहना चाहती है मुझे लगता है कि इस तरह कि घटनाओं में राजनीत नहों कहने वाले काफी सारे लोग होते कहते हैं कि ऐसी घटनाओं में राजनीत मत करी लेकिन मुझे लगता है राजनीत बहुत सस्ती चीज नहीं होती है राजनीत करने की जरूर भी है क्योंकि मैं मानती हूँ कि हमारे देश की जो संस्कृती है हमारे देश का जो पूरा एक कल्चर है जो रेप को जस्टिफाई करता है रेप के जस्टिफिकेशन में धेर सारे लोग बोलते हैं दिल्ली के बड़े-बड़े पुलिस ऑफिसर जो रहे हैं केपीएस गिल ये कह चुके हैं कि लड़कियां तंग कपड़े पहनती हैं हिंसा के बारे में इसको सरकार को सुनना पड़ेगा आपके इस पार्लिमेंट के भीतर कुछ घड़ियाली आसू बहा देने से काम नहीं बनेगा डेट पेनल्टी डेट पेनल्टी चिलाने से जो रियल समस्या है इसका हल नहीं निकलेगा मुझे हास्यासपद लगता है कि बीजेपी कहती है डेट पेनल्टी लेकिन बीजेपी जो है उसकी जहां सरकारे हैं वहाँ पर उसके अपने जो गुंडा वाहिनिया हैं वो जीन्स पहनने वाली लड़कियों को दोडाती हैं मुस्लिम या क्रिस्टियन बॉइफरेंड रखने वाली लड़कियों को दोडाती हैं और कहती हैं कि लड़कियों को भारतिय संस्कृति के हिसाब से रहना होगा वरना ये गुंडे जो है ये आकर के इस तरह का जो समाधान देते हैं इसके खिलाफ हमें एक पूरा काउंटर काउंटर कल्चर देना होगा एक काउंटर पॉलिटिक्स देनी होगी जो कि सचमुच में महिलाओं की पूरी आजादी महिलाओं के बेखोफ जीवन जीने का जो अधिकार है उसके सुरक्षा की मांग हम कर रहे हैं मैं इससे बहुत जादा आगे नहीं कहना चाहती हूँ एक बात ही कहना चाहती हूँ कि यहां जो ओर्टरक कैनन यह लोग जलाने के लिए यहां तैयार रहे हैं यह मेरे लिए भी बड़ा सर्प्राइशिंग था मुझे लगा कि दिल्ली में जगा जगा आज प्रदर्शन हो रहे हैं पिछले दो दिनों से हो रहे हैं कम से कम सरकार को इतनी समझ होनी चाहिए कि भाई लोगों का जो गुसा है वो वाटर कैनन से तो पीछे नहीं हट जाने वाला लाठी दंडों से नहीं हटने वाला यह शरम की बात है कि जो सरकार बलातकारियों के पक्ष में धेल सारे तर्क पेश करती है जो सरकार और जो पुलिस वो बलातकार के खिलाफ महिलाओं की हिंसा के खिलाफ संगर्श करने वाले लोगों पर हमला करने के लिए हमेशा तयार रहे